है लो फेंस वेल्कम बेक तू माई चैनल फेंस आज की इस वीडियो में बताने वाले हैं कुर्ती की कटिंग जिसकी साइज है यानि जिसका सेष्ट फोर्टी टू है 42 है और यह हम बोटने का कटिंग करेंगे तो चलिए कटिंग का वीडियो स्टार्ट करते हैं कि सबसे पहले हम इसकी लंबाई ले लेते हैं लंबाई हमें इसका फोर्टी फाई रखना है कि फोर्टी फाई इसकी लंबाई ले लेंगे और अभी टगाएंगे हम गले का निसान तो गले का निसान हम इस साइड से स्टार्ट करते हैं जो मारे बंद का साइड होता है यह जो खुदे का साइड होता है इधर हम मुझदत का ह मिझदत लगाते हैं तो तस पहले हम लेंगे से और जो की रहेगा हमारा सअधे साथ इंच पे यह लेंगे हम उठ्था इभी मारा साठे साथ पर रहेगा कर दो और यह लेंगे हम यहां से जैसा कि यह 42 इंच है तो इसका हम कोर्ट भाग करेंगे के 5.5 इंच आए गा तो साड़े दस चेस ले लिए और इसमें टू इंच हमने और बढ़ा के ले लिया में लाइन को मिला लेते हूँ यहाँ पर हम गुलाई देंगे इस पे हमने आगे और पीछे का दोनों साइट का कपड़े का साथ में निसान लगाना है यह सब से पहले हम आगे की साइट का हम गुलाई का निसान लगा लेते हैं उसके बाद यह पीछे की साइट का गुलाई का निसान रहेगा ऐगे की साइट इसको थोड़ा सा अंदर से करके लगाएंगे उसका हम बाहर से निशानलगे अब आपई हम लेंगे गले की चोडाई हम चार इंच रख रहे हैं और बीचे की गले की यह पीछे के गले का निसान हो गया है और यह आगे का गला हम रखेंगे जाड़े पांच इंच पे जाड़े पांच पे हम इसका निसान लगा देते हैं अब इसमें हमें गुलाई देना है पहले हम पीछे की साइड का गुलाई देंगे अब हम आगे की साइड की गुलाई का गुलाई देंगे तो यह हमारा बेग साइड और है यह हमारा फरन्ट साइड दोनों का हमने अगले का निसान लगा लिया मुठ्टे का अभी आगे अगे की साइड की सीज़्ाई के पांच पांच हमें हमींहां से मि'll का निसान लगाना है है दो कि हम शादे नेस पे लेंगे अ कर दो रोड़ाइं हम इतना चेश्ट है हमारा उतना गना डॉराइब हमेन origin साड़ादस ले इंगे सब्सक्रण उसका यहां से हम आधा करेंगे यहां पर हम करीब साथ इंच पर यहां कमर का निशान लगाएंगे कमर की चुड़ाई हम रखेंगे दस इंच पर यह हो गया दस इंच अब हम यह तीनों लाइन को मिला लेंगे अब यहां से हम मार्जन ले लेंगे तो एक स्केल का हम यहां से मार्जन ले ले लेते हैं यहां से हमारे चौक की कटिंग होगी और यहां से हमारा सीधा निशान रहेगा यहां से हम थोड़ा थोड़ा भुलाई दे देंगे कुर्टी में दे दे यहां से हमने कमर को साढ़े चौदै इंच पर रक्षा था और अब चड़ाई हमने 10 उन्ट रख़ था तो यह हमने जो भी निसान लगाना है और आपको भी आपको अगर कपड़े से नापके निसान लगाना नहीं आता है तो आप हमें कमेंट करें हम आपको कपड़े से कैसे माप लिया जाता है कपड़े से मापके कैसे निसान लगा जाता है वो हम आपको बताएंगे नेक्ट वीडियो में इसी वीडियो से ये तो अब हम इसकी कटिंग कर लेते हैं तो सबसे पहले हमें यह जो हम पीछे कि यानि पीछे यानि बैक साइड का जो निसान लगाते हैं उसको कट करना रहता है थोड़ा निसान से जादा ही कट करेंगे कम नहीं कट करेंगे जादा रहेगा तो बाद में उसको कट कर सकते हैं कम हो गया तो फिर हम हमारा कपड़ा फिर खराब हो जाएगा यहां से हम कट लगा देंगे जिससे कि हमारा चारो कपड़े में बराबन निसान रहे हैं यहां से हम कट कर लेंगे हम सबसे पहले पीछे का कट कर लेंगे पीछे का गला हम कटिंग करेंगे और यहां पर हम जो हमारा कपड़ा चोटा बड़ा था अब तो से पहले तो हम इस पर इसकी कटिंग कर लेंगे बराबर कर देंगे हमनें पीछे की साइड को यह हमने बेख साइड का कटटिंग कर लिया है अब इस खुर्ति का हम ये कपड़े को हम अलग कर लेंगे जो शार हमारा करेंगे तो सबसे पहले यहां से कपड़े को अलग कर लेते हैं कि अब यह जो हमारा कपड़ा है यह हम बैक साइड वाले कपड़े को इसे बीच से निकाल लेंगे कि अब इसमें हमें उधर से तो हमारा सब बराबर है सिर्फ हमें हम उठ्धा और गले की कटिंग करनी है तो सबस पहले गले की कटिंग कर लेते हैं गले की कटिंग हम इस तहरा से करेंगे इस हो गए गले की कटिंग हमारे और हम यहां पर अगर कोई डिजाइन बनाना चाहो तो बना सकते हो जिसे कि एक बूंद वाला डिजाइन आता है वो भी यहां पर इसे बना सकते हैं और भी कई सारे डिजाइन आते हैं आप बना सकते आप चाहें तो और इसके बाद यहां तो इसको हम थोड़ा गहराई में ले लेते हैं कि यह यहां से रेडी निसान रहेगा तो इसको मियाँ से कट कर देंगे अब यह वारा बोटनिक गला रहेगा इसके ही साइज की हम पट्टी कट कर लेंगे और फिर इसको जैसे हम कुर्तियां बनाते हैं बना देंगे बोटनिक की कुर्ति की कटिंग हो गई आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक के सेरें सबस्राइब करें मिलते हैं फिसे हम आपको नेश्ट वीडियो में तब तक के लिए बाबा टेक एर